यूज़ ऑफ there के पार्ट वन के बाद आज हम लोग बात करेंगे पार्ट टू की। जैसा कि पार्ट वन में मैंने आपको पढ़ाया बेसिक कंसेप्ट कि देयर का प्रयोग कहाँ होगा, यानी जहाँ मौजूदगी के बारे में बात किया जाए, जहाँ उपस्थिति के बारे में बात की जाए, वहाँ हम लोग देयर का प्रयोग करेंगे, या ग्रामर के अनुसार जिस सेंटेंस में सब्जेक्ट ना हो वहाँ देयर का प्रयोग करेंगे। चलिए, वो तो उम्मीद है कि आप लोग समझ ही गए होंगे। अब आते हैं हम लोग पार्ट टू पर। पार्ट टू में देयर का क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, कुछ स्ट्रक्चर्स हैं, उसको हम लोग सीखते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं पहले स्ट्रक्चर्स में क्या लिखा हुआ है सेंटेंस, इस बागीचे में फूल ही फूल हैं। मैंने बताया था ना आप लोगों को कि यूज़ ऑफ there जब पढ़ेंगे तो देयर में प्लेस आना ज़रूरी है। यहाँ देखिए प्लेस आ रहा है, इस बागीचे में ये प्लेस है। अब यहाँ सेंटेंस है फूल ही फूल हैं। अगर इस सेंटेंस में ऐसा ना होता, ये ऐसा होता कि इस बागीचे में फूल हैं, तो सेंटेंस क्या होता है, there is flower in this garden. लेकिन यहाँ फूल नहीं बोल रहा, बल्कि बोल रहा फूल ही फूल हैं, यानी ये स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग है। अलग में क्या अलग है ज़रा इसको हम लोग देखते हैं। देखिए ये सेंटेंस अलग कैसे है, इस स्ट्रक्चर में हम लोग बात कर रहे हैं किसी चीज़ की मात्रा के बारे में, एक्सेस होने के बारे में। कब ऐसा सेंटेंस हम लोग यूज़ करते हैं, यहाँ फूल ही फूल है, यहाँ बागीचे ही बागीचे हैं, यहाँ बालू ही बालू है, यहाँ पानी ही पानी है, जहाँ पर उस चीज़ की मात्रा बहुत ज़्यादा हो, एक्सेस हो, इनफ से भी ज़्यादा हो, मोर देन इनफ हो, तो हम लोग बोलते हैं। यानी किसी बागीचे में, किसी गार्डन में जाएंगे तो सबसे ज़्यादा क्या दिखेगा, फूल दिखेगा, तो सेंटेंस निकलेगा यहाँ फूल ही फूल हैं। किसी गंदे जगह पे चले जाएंगे तो दिखेगा यहाँ गंदगी ही गंदगी है, यहाँ करप्शन ही करप्शन है। ऐसा सेंटेंस अक्सर हम लोग बोलचाल में यूज़ करते हैं। इस सेंटेंस को हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, इस बागीचे में फूल ही फूल हैं, इस बागीचे में फूल के सिवा कुछ नहीं है। यानी जो चीज़ ज़्यादा दिखता है वो हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं। देखिए जब इंग्लिश बनाएंगे इसका तो हम लोग ऊपर वाले हिंदी से ना बनाकर नीचे वाले हिंदी से बनाएंगे, समझ में ज़्यादा आसानी से आएगा। हिंदी दोनों सेम है, इस बागीचे में फूल ही फूल हैं या इस बागीचे में फूल के सिवा कुछ नहीं है, दोनों एक ही चीज़ है। जैसे कोई इंसान कहीं जा रहा है, फॉर एग्जाम्पल हम बोलते हैं बिहार में करप्शन ही करप्शन है, तो इसको ऐसे भी तो बोल सकते हैं बिहार में करप्शन के सिवा कुछ नहीं है। बात एक ही है, अंदाज़ अलग है। इंग्लिश बनाते हैं। देखिए इंग्लिश बनाने के लिए हम लोग दूसरे वाले हिंदी का सहारा लेंगे। दूसरे वाले हिंदी में क्या करेंगे, इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में, एकदम ईजी ट्रिक बता रहे हैं आपको, डिसेंडिंग ऑर्डर यानी एंडिंग से शुरू कीजिए। बोलिए एंडिंग में क्या लिखा हुआ है, कुछ नहीं है। कल पढ़ाया था ना, पानी है, क्या इंग्लिश था, देयर इज वाटर. घर है, देयर इज अ हाउस. कुछ नहीं है का इंग्लिश क्या होगा बताइए। सबसे पहले हम लोग किससे शुरुआत करेंगे, देयर से शुरुआत करेंगे। यहाँ देयर लिख दिया, उसके बाद इज. कुछ नहीं का इंग्लिश क्या होता है, कुछ नहीं का इंग्लिश होगा आपका नथिंग। तो क्या सेंटेंस हो गया, देयर इज नथिंग. अब आइए उसके बाद क्या आया यहाँ? के सिवा। के सिवा या के अलावा, उसका जो इंग्लिश होता है वो होता है but. There is nothing but. अब आइए उसके बाद किस बारे में बात किया? फूल। अब बताइए फूल के बारे में जो बात कर रहे हैं वो एक फूल या एक से ज़्यादा? जाहिर सी बात है एक्सेस मात्रा के बारे में बात कर रहे हैं, तो एक से ज़्यादा फूल है तो यहाँ पर वर्ड क्या आ जाएगा आपका? फ्लावर नहीं बल्कि फ्लावर्स। एस लगाएंगे, अगर काउंटेबल चीज होगा तो एस का प्रयोग करेंगे। तो क्या हो गया sentence? There is nothing but flowers. कहाँ? यहाँ आपका प्लेस दिया हुआ क्या? इन दिस गार्डन। ये आपका सेंटेंस कंप्लीट हो गया। तो देखिए डिसेंडिंग ऑर्डर आया कि नहीं? सबसे पहले उल्टा बनाया, कुछ नहीं, there is nothing के सिवा के लिए बट, और उसके बाद फूल फ्लावर्स कहाँ? इन दिस गार्डन। अब देखिए जब सेंटेंस आप लोग बनाएंगे तो इसको बनाएंगे कैसे? पहला चीज तो ये है कि यहां तक चेंजिंग नहीं होगा, देयर इज नथिंग बट, ये हर स्ट्रक्चर में होगा। अब चेंजिंग कहाँ होगा? यहाँ। जैसे ही मेरा नाउन चेंज होगा मेरा प्लेस भी चेंज हो जाएगा। जैसे अभी हमने बोला कि बिहार में करप्शन ही करप्शन है, इंग्लिश क्या होगा? देयर इज नथिंग बट क्या? करप्शन। कहाँ? इन बिहार। समुद्र में पानी ही पानी है, तो क्या हो जाएगा sentence? There is nothing but. Nothing but तक सब में आएगा। उसके बाद पानी के लिए क्या आ जाएगा? वाटर। उसमें एस नहीं लगाइएगा क्योंकि ये अनकाउंटेबल चीज़ है। अगर अनकाउंटेबल चीज़ में एस लगा दें तो वर्ड बदल जाता है, मीनिंग बदल जाएगा, गलत तो होगा ही, मीनिंग बदल जाएगा। जैसे वाटर के माने क्या होता है? पानी। वाटर्स के माने क्या होता है? समुद्र। उसी प्रकार से सैंड के माने क्या होता है? बालू। और सैंड्स के माने क्या होता है? रेगिस्तान। वुड के माने क्या होता है? लकड़ी। वुड्स के माने क्या होता है? जंगल। इसी प्रकार से आयरन के माने लोहा और आयरन्स के माने जंजीर। यानी कोई ऐसा चीज़ जिसको हम लोग गिन नहीं सकते हैं उसमें एस या एस का प्रयोग नहीं करेंगे। उसी तरह से हम कहीं चले गए, हमको बालू दिख गया, रेगिस्तान चले गए, तो बोलेंगे यहाँ तो बालू ही बालू है, यहाँ बालू के सिवा कुछ है ही नहीं। तो सेंटेंस क्या होगा? देयर इज नथिंग बट, अब यहाँ वर्ड क्या आ जाएगा? सैंड। अब कहाँ बोला हमने? रेगिस्तान में, इन द डेजर्ट। इस तरह से हम लोग बात कर सकते हैं। यानी कोई चीज़ एक्सेस मात्रा में रहेगा तो किसी आ, मैदान में चले गए, वहाँ सब्जी ही सब्जी आपको दिख रहा है, पूरी खेती हो रही, तो क्या बोलेंगे? इस मैदान में तो सब्जी ही सब्जी है। तो सेंटेंस क्या हो जाएगा? There is nothing but vegetables. कहाँ? इन दिस फील्ड। क्लियर है? बॉलीवुड में एक्टर ही एक्टर हैं, तो क्या हो जाएगा? There is nothing but actors. कहाँ? इन बॉलीवुड। उम्मीद है समझ में आया होगा पहला रूल। यानी इस सेंटेंस में हम लोग बात करेंगे एक्सेस मात्रा की। जिस चीज़ में भी एक्सेस मात्रा होगी बस वहाँ सेंटेंस, जैसे रोड पर भीड़ ही भीड़ है, लॉकडाउन है फिर भी रोड पर लोग भीड़ लगाए हुए हैं, तो हम लोग बोलते हैं ना जबान से, रोड पर तो भीड़ ही भीड़ है, तो क्या हो जाएगा? There is nothing but crowd. कहाँ? ऑन द रोड। इस तरह से हम लोग बना सकते हैं। चलिए नेक्स्ट रूल पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट रूल में देखिए आगे के रूल्स में हमने क्या किया, पहले एक रूट वर्ड दे दिया है, उसके बाद उसका कंप्लीट सेंटेंस दिया है। जैसे यहाँ सेंटेंस है कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है। नेगेटिव कल बताया था ना, देयर का नेगेटिव में क्या लगाते हैं, बिल्कुल सही, नो, नो का प्रयोग होता है। बनाएं इससे, सबसे पहले सेंटेंस आ जाएगा देयर इज नो, और ज़रूरत का इंग्लिश क्या होता है, नीड होता है। यहाँ देखिए इसको अंडरलाइन किया गया, यानी आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। अगर हम बोलते हैं कोई बात नहीं है तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, देयर इज नो मैटर. अगर हम बोल दें कि कोई सूचना नहीं है, वो भी बदल सकता है, कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, कुछ भी बदल सकता है, तो यहाँ पर हम इसको बदल सकते हैं। कोई उम्मीद नहीं है तो देयर इज नो होप, ऐसा भी कर सकते हैं। खैर अब आइए आगे, सेंटेंस लिखा हुआ है कोई ज़रूरत नहीं है, देयर इज नो नीड. इस एक सेंटेंस को आप रट जाइए कि कोई ज़रूरत नहीं है का इंग्लिश क्या होगा, देयर इज नो नीड. अब आगे देखते हैं, वहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो सेंटेंस था आपका एज इट इज़ रहा, अब इसमें एक चीज़ चेंजिंग हो गया। क्या चेंजिंग हो गया, वहाँ जाने की। उसी तरह से आप और चेंज कर दीजिए, पढ़ाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सड़क पर घूमने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसा सेंटेंस बोलते हैं ना, कभी-कभी गुस्से में भी ये सेंटेंस बोल दिया जाता है। काम धंधा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, खाने की कोई ज़रूरत नहीं है, पीने की कोई ज़रूरत नहीं है, पापा का इंतज़ार करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसा ऐसा सेंटेंस इस पर बनेगा। तो अब बताइए कि ये रूट तो आपको पहले से पता चल गया, कोई ज़रूरत नहीं है क्या इंग्लिश क्या होगा, बोलिए, देयर इज नो नीड. यहाँ तक तो आपको पहले ही समझा दिया, रट गए आप लोग, देयर इज नो नीड. अब देखिए वहाँ जाने की, जब किसी वर्ब में ना लग जाए, किसी भी वर्ब में ना लग जाए तो उसके साथ हम लोग टू का प्रयोग करते हैं। किसका, टू का। ये एक कनेक्टर है जो आगे के सेंटेंस को जोड़ेगा। और उसका बताइए जाने का इंग्लिश क्या होता है, गो होता है। There is no need to go, कहाँ गो, देयर. सेंटेंस कंप्लीट हो गया, there is no need to go there. यही इतना चीज़ आपका चेंज होगा। अब हम बोल रहे हैं पैसा कमाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बोले क्या होगा, देयर इज नो नीड टू, अब कमाने का वर्ड क्या हो जाएगा, अर्न। और क्या अर्न, तो money. There is no need to earn money. इसी तरह से सेंटेंस हम कोई भी लगा सकते हैं कि बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, there is no need to go outside. उसी प्रकार से ऑनलाइन पढ़ाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्या हो जाएगा English, there is no need to learn या स्टडी ऑनलाइन। नया मोबाइल खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है, there is no need to buy new mobile. मुझसे बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है, there is no need to talk to me. It means ये सेंटेंस मेन है, देयर इज नो नीड. उसके बाद जो वर्ड बढ़ेगा उसमें आप टू लगाकर आगे बढ़ा देंगे। जैसे वर्ब लिखेंगे, वर्ब के अनुसार ऑब्जेक्ट लिख देंगे। तो इस तरह से आपका ये भी सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। जहाँ पर भी यूजलेस चीज़ के बारे में हम बात करें कि कोई ज़रूरत नहीं है, खेलने की कोई ज़रूरत नहीं है, there is no need to play. Clear है? सवाल पूछने की कोई ज़रूरत नहीं है, there is no need to ask question. चलिए नेक्स्ट नंबर यहाँ पर दिया हुआ कोई शक नहीं है। जैसे अभी यहाँ पर बताया कि रूट है और उसके बाद उस पर रखकर सेंटेंस है। पहले रूट को समझते हैं हम लोग। कोई शक नहीं है, ये भी सेंटेंस किससे बनेगा आपका? देयर से ही बनेगा। देयर इज नो, और शक का इंग्लिश क्या होता है? शक का इंग्लिश होता है डाउट। तो सेंटेंस क्या हो गया? देयर इज नो डाउट. जैसे इसको याद किया था, कोई ज़रूरत नहीं है, देयर इज नो नीड, इसको भी रट जाइए, कोई शक नहीं है, देयर इज नो डाउट। अब इस पर सेंटेंस बनाया जाए, इसमें कोई शक नहीं है कि, तो ये जो सेंटेंस आया इसमें कोई शक नहीं है। और आप बोल रहे हैं सर इसमें, इसमें भी तो आया, इसमें को छोड़ दीजिए, कोई शक नहीं है कि वाह वही बात हुआ, ये वर्ड लगाए या ना लगाए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इसका कोई इंग्लिश हम लोग नहीं लिखेंगे। तो बताइए इसका इंग्लिश क्या होगा? कोई शक नहीं है का, ऊपर में अभी आप लोग को बताया ही है, क्या हो जाएगा? देयर इज नो डाउट हो गया। अब बताइए इस की के लिए इंग्लिश क्या आता है? इस की के लिए इंग्लिश आता है डैट। ये सेंटेंस का कनेक्टर हुआ। इस सेंटेंस में कनेक्टर कौन था? टू। और इस सेंटेंस में आगे का कनेक्टर कौन बन गया? डैट बन गया, है ना, डैट। अब आगे का सेंटेंस है वह एक बहुत अच्छा व्यक्ति है, तो पहले से हम लोग जानते हैं, तो सेंटेंस क्या हो जाएगा? That he is a very good person. यानी आपका जो सेंटेंस हुआ ये यहाँ तक चेंज नहीं होगा, there is no doubt that. अब उसके बाद यहाँ से चेंजिंग होगा। अब हम सेंटेंस बोल दें, इसमें कोई शक नहीं है कि सब्जी लाभदायक होता है। अब सेंटेंस देखिए, सबसे पहले इसमें कोई शक नहीं है कि इंग्लिश क्या होगा? There is no doubt that. अब सब्जी लाभकारी होता है या फायदेमंद होता है, क्या हो जाएगा? वेजिटेबल इज यूजफुल. इसमें कोई शक नहीं है कि नीतीश कुमार अच्छे सीएम हैं, तो बोलिए क्या होगा? There is no doubt that, ये तो रहेगा ही। अब आगे का सेंटेंस, नीतीश कुमार अच्छे सीएम हैं, Nitish Kumar is a good CM. इसी तरह से आप कुछ भी बना सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि आप बहुत अच्छे टीचर हैं, तो क्या हो जाएगा? There is no doubt that. उसके बाद बोल रहे हैं आप बहुत अच्छे टीचर हैं, you are a good teacher. इसमें कोई शक नहीं है कि आप बहुत ईमानदार हैं, क्या हो जाएगा? There is no doubt that आप बहुत ईमानदार हैं, it means you are very honest. तो आप देख रहे हैं सेंटेंस को, पहले आपको इसमें बताया कि देयर इज नो नीड को रट जाइए, ये बहुत आसान हो जाएगा, सिर्फ टू लगा के आगे बढ़ाना है। इसमें देयर इज नो डाउट को रट जाइए, इसमें सिर्फ डैट लगाकर सेंटेंस को आगे बढ़ाना है। बहुत ईजी है, सिर्फ रूट में समझना होता है। तो उम्मीद है कि ये तीन रूल आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं नंबर फोर रूल के तरफ। फोर रूल में जो फिर वही रूट है, बहुत अंतर है, ध्यान से समझिएगा, बहुत अंतर है का इंग्लिश क्या होगा। सबसे पहले देयर इज बिग डिफरेंस, यही ना होगा, there is big difference, बहुत अंतर है। अब आप बोल रहे हैं कि सर बहुत के लिए वेरी नहीं लगा, बिग लगा, बिग ही ना लगेगा। सेंटेंस बोला गया बहुत अंतर है, इट मीन्स सेंटेंस बोलना क्या चाहता है कि बहुत बड़ा अंतर है, बड़ा वर्ड वहाँ छुपा हुआ है, हिडन है वहाँ, तो हमको बहुत के लिए या बड़ा के लिए दोनों के लिए बिग का प्रयोग करना होगा। तो सेंटेंस क्या हो गया, there is big difference. इसको रट जाइए, एक सेंटेंस आप रट जाइए कि बहुत अंतर है, there is big difference. अब आइए आगे देखिए सेंटेंस क्या लिखा हुआ है, हिंदी और अंग्रेजी में, और उसके बाद सेंटेंस फिर क्या आया, बहुत अंतर है। तो इसको तो आप पहले सीख चुके हैं यहाँ कि बहुत अंतर है का इंग्लिश क्या होगा, तो पहले आप इसको बना लें, तो क्या हो जाएगा सेंटेंस बताइए, there is big difference, यहाँ तक तो बन गया। अब आइए यहाँ जो वर्ड दिया हुआ में, बहुत लोगों को लग रहा होगा कि मे का यहाँ पर सर इन लिखेंगे, इन बिल्कुल नहीं होगा। रीजन कि हम कितने चीज़ों की यहाँ बात कर रहे हैं, दो, हिंदी और अंग्रेजी। जब भी किसी दो चीज़ के बीच में बात की जाए तो बिटवीन वर्ड का प्रयोग होता है। तो यहाँ हम लोग कौन सा वर्ड यूज़ कर देंगे, यहाँ वर्ड यूज़ हो जाएगा बिटवीन। बस बन गया आपका there is big difference between. आप दोनों वर्ड को यूज़ कर लीजिए, किसके किसके बीच में, हिंदी और अंग्रेजी। तो वर्ड क्या हो जाएगा, Hindi and English. Sentence complete हो गया आपका, there is big difference between Hindi and English. अब आपको चेंजिंग क्या करना है, बस इसको यहां तक तो सेम रहेगा, there is big difference between, अब वर्ड यहां चेंज कर लीजिए। जैसे हम बोल दें कि, अ, वेज और नॉन वेज में बहुत अंतर है, तो क्या हो जाएगा, there is big difference between, यहां तक कोई चेंजिंग नहीं। अब यहां हिंदी और इंग्लिश की जगह पर वेज एंड नॉन वेज। उसी तरह से हम बोल रहे हैं दिन और रात में बहुत अंतर है, तो there is big difference between day and night. उसी तरह से बोल रहे हैं भारत और अमेरिका में बहुत अंतर है, तो क्या हो जाएगा, there is big difference between India and America. उसी प्रकार से हम, अ, बोल दे बिहार और दिल्ली में बहुत अंतर है, तो क्या हो जाएगा, there is big difference between Bihar and Delhi. उसी प्रकार से कोई भी लैंग्वेज है, कोई भी प्लेस है, पटना और मुंबई में बहुत अंतर है, क्या हो जाएगा, there is big difference between Patna and Mumbai. बिल्कुल ईजी है, यानी रूट वे में अगर आप समझेंगे तो बहुत आसानी से समझ में आएगा। यहाँ पर हमने क्या बताया कि इस सेंटेंस को रट जाइए, कोई ज़रूरत नहीं है, there is no need, और इसको आगे बढ़ाना तो टू लगा के आगे बढ़ाइए। यहाँ हमने बोला इस सेंटेंस को रट जाइए, कोई शक नहीं है, there is no doubt, उसको आगे बढ़ाना है डैट लगा के आगे बढ़ा दीजिए। यहाँ हमने बोला there is big difference को रट जाइए और इसको आगे बढ़ाना है बिटवीन लगाकर बस दोनों वर्ड लिख दीजिए। कितना ईजी होता है, एक सेंटेंस को सिर्फ रटना है और दूसरे सेंटेंस को उस पर रखकर फ्रेम कर देना है, यानी आप रट भी रहे हैं और एक तरह से रट भी नहीं रहे हैं क्योंकि आप बना रहे हैं लॉजिक लगाकर, दिमाग लगाकर बना रहे हैं, तो बहुत ईजी हो जाता है ये सब चीज़। चलिए एक और चीज़ है यहाँ पर जिसके बारे में बात कर लें, नोट करके लिखा हुआ आसमान ज़मीन का अंतर। ये एक मुहावरा टाइप का सेंटेंस है। जैसे हम लोग बोल रहे हैं कि हिंदी और अंग्रेज़ी में बहुत अंतर है, इसको ऐसे भी बोला जा सकता है हिंदी और अंग्रेज़ी में आसमान ज़मीन का अंतर है। आसमान ज़मीन का अंतर, अब ये मुहावरा टाइप का हो गया। इसके लिए एक फ्रेज का हम लोग यूज़ करेंगे, एक वर्ड होता है पोल्स अपार्ट। पोल्स अपार्ट, बस जहाँ पर बिग डिफरेंस का प्रयोग किया है ना, उसी की जगह पे पोल्स अपार्ट का प्रयोग कर दीजिए। दोनों सही है, बिग डिफरेंस भी सही है, पोल्स अपार्ट भी सही है, आपकी मर्जी आप क्या लगाते हैं। अगर आप मुहावरा टाइप में बोलना चाहते हैं तो पोल्स अपार्ट लगा दें, नॉर्मल लैंग्वेज में बोलना चाहते हैं तो बिग डिफरेंस लगा दें। जैसे हम बोलेंगे कि इंडिया और अमेरिका में आसमान ज़मीन का अंतर है, तो there is a big difference तो बोल ही सकते हैं, लेकिन उसकी जगह पर there is poles apart, किसमें किसमें, बिटवीन इंडिया एंड अमेरिका। तो जहाँ पर भी आप देखें कि कोई ऐसा वर्ड आए जिसमें आसमान ज़मीन की बात की जा रही है फ़र्क में, तो पोल्स अपार्ट का प्रयोग कर सकते हैं। वैसे आपके लिए बिग डिफरेंस भी इनफ है, उसको ही प्रयोग करें, कोई दिक्कत नहीं। एक्स्ट्रा मैं आपको बता दिया ताकि ध्यान में रहे। हाँ, नेक्स्ट रूल है हम लोगों का, कोई सूचना नहीं है। उसी तरह से रूट में ही समझ रहे हैं, पहले इसको बना लेते हैं, कोई सूचना नहीं है तो सेंटेंस हो जाएगा there is, देखिए सेंटेंस क्या हो गया, there is no information. यहाँ बताया था ना कोई ज़रूरत नहीं है, there is no need, रट जाइए। यहाँ बताया ना कोई शक नहीं है, there is no doubt, रट जाइए। यहाँ बताया कि बहुत अंतर है, there is big difference, रट जाइए। यहाँ भी रट जाइए, कोई सूचना नहीं है, there is no information. अब इस सेंटेंस को हम आगे कैसे बनाएंगे इसको देखते हैं। क्या बोला गया यहाँ, रिजल्ट की कोई सूचना नहीं है। ये बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो बोर्ड एग्जाम्स देकर वेट कर रहे हैं रिजल्ट का, मैट्रिक का खास करके, कि अभी तक रिजल्ट नहीं आया, तो आपके सेंटेंस से ही निकलता होगा रिजल्ट का कोई सूचना नहीं, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं। देखिए सेंटेंस है कि कोई सूचना नहीं, ये तो आपको पहले से हमने बता दिया, कोई सूचना नहीं का इंग्लिश क्या होगा, सबसे पहले सेंटेंस हो जाएगा there is no information, जो अभी आप लोगों को बताया वही सेंटेंस यहाँ पर हम लोग लिख रहे हैं। तो क्या हो गया sentence, there is no information. अब आइए रिजल्ट की, यहाँ पर का के की का हम लोग क्या लिखें, जनरली का के की का इंग्लिश तो ऑफ होता है, लेकिन यहाँ ऑफ नहीं लिखेंगे, सेंस लगाइए, दिमाग लगाइए थोड़ा सा। रिजल्ट की कोई सूचना नहीं है, यानी रिजल्ट के बारे में कुछ पता नहीं, यानी का के की का यूज के बारे में के सेंस में आ रहा है। तो यहाँ पर हम लोग वर्ड लगा देंगे अबाउट।
अबाउट और उसके बाद वो वर्ड जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगा? अबाउट रिजल्ट। अब देखिए यहाँ पर इस सेंटेंस में सिर्फ ये चेंज होगा आपका, इसके अलावा कुछ नहीं चेंज होगा। हम बोल रहे हैं रिजल्ट की कोई सूचना नहीं है, हम यही बोल रहे हैं कि, अ, एग्जाम की कोई सूचना नहीं, तो बोलिए क्या होगा? There is no information about exam. अगले क्लास की कोई सूचना नहीं है, मान लिया आज हम पढ़ा दें और आपको फिर कुछ बताए ही नहीं कि कब पढ़ाई होगा कब क्या होगा, तो आप क्या बोलेंगे? अगले क्लास की कोई सूचना नहीं। सेंटेंस क्या हो जाएगा? There is no information about result. Clear है? यहां भी नोट करके एक चीज लिखा गया है, क्या लिखा गया है? अता पता। हम लोगों का लैंग्वेज है, थोड़ा बिहारी भाषा में हम लोग ये सब चीज़ ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो सेंटेंस है कि रिजल्ट की कोई सूचना नहीं है, हम लोग ऐसे भी तो बोल सकते हैं रिजल्ट का कोई अता पता नहीं है, बोलते हैं ना। ये अता पता इज इक्वल टू सूचना, ये दोनों सेम हो गया, यानी इसका इंग्लिश अलग नहीं होगा बल्कि यही इंफॉर्मेशन होगा। There is no information about result. Hindi result की कोई सूचना नहीं हो या हिंदी हो रिजल्ट का कोई अता पता नहीं, इंग्लिश वही होगा। जैसे मान लीजिए कभी-कभी ऐसा होता ना कि भाई हैं सुबह से गायब है, मिल ही नहीं रहे, कहाँ गए, मतलब खुआए नहीं है लेकिन मिल नहीं रहे, आए नहीं एक दो घंटे से, तो बोलते हैं भाई का तो आज कोई अता पता नहीं है, भाई का कोई अता पता नहीं। इंग्लिश क्या हो जाएगा? There is no information about brother. दो बजे आप लोगों को हमने टाइम देकर रखा है और दो बजे किसी दिन ऐसा हो कि कोई वीडियो नहीं आए, तो क्या बोलेंगे? सर का आज कोई अता पता नहीं है। तो सेंटेंस क्या हो जाएगा? There is no information about sir. It means कि अता पता के लिए भी वही वर्ड आएगा और सूचना के लिए भी वही वर्ड आएगा। तो ये कुछ नियम थे जो देयर पर ही रखकर बनते हैं। देखिए सारा सेंटेंस का सब्जेक्ट इसमें क्या आ रहा है? देयर। और आपको हमने पढ़ाया किस टाइप से, इजी बनाकर कि आप रूट को पहले पहचाने। रूट क्या है यहाँ? तो देयर इज नो नीड। अब इसी से सेंटेंस आगे बढ़ा। रूट क्या है? देयर इज नो डाउट। फिर इसी से सेंटेंस आगे बढ़ा। रूट क्या है? देयर इज बिग डिफरेंस। फिर इसी से सेंटेंस आगे बढ़ा। रूट क्या है? देयर इज नो इन्फॉर्मेशन। फिर इसी से सेंटेंस आगे बढ़ा। सिर्फ ये वाला थोड़ा सा अलग था जिसको हमने बहुत आसानी से आपको बता दिया कि इसको डिसेंडिंग ऑर्डर से बनाइए। सबसे पहले कुछ नहीं है तो देयर इज नथिंग, फिर के सिवा का इंग्लिश क्या होगा? बट, फिर उसके बाद फूल, फूल के लिए फ्लावर, अगर काउंटेबल तो एस ई आई एस लगाएंगे क्योंकि मात्रा ज़्यादा है। उसके बाद प्लेस लिख दे लास्ट में, प्लेस तो कल ही बता दिया था आप लोगों को लिखना, बहुत ईजी है ये सेंटेंस, कोई भारी नहीं है। यहाँ पर कुछ लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि बट क्यों यूज हुआ, बट के माने तो लेकिन किंतु परंतु होता है, बिल्कुल बट के माने लेकिन किंतु परंतु भी होता है, और बट के माने के सिवा या के अलावा भी होता है। जब बट का मीनिंग लेकिन किंतु परंतु हो तो वो कंजंक्शन होता है, और जब बट का मीनिंग के सिवा या के अलावा हो तो वो प्रीपोजिशन होता है। यानी यहाँ जो बट हम लोगों ने यूज़ किया है उसका सेंस अगर देखें ग्रामर में तो ये प्रीपोजिशन का रूप लिए हुआ है, इसका मीनिंग लेकिन नहीं है, बल्कि इसका मीनिंग क्या है, के सिवा या के अलावा। तो उम्मीद है कि ये आप लोगों को समझ में आया होगा। आज आप लोगों का देयर कंप्लीट हो गया, पार्ट वन भी और पार्ट 2 भी। अब आप लोगों को करना ये है कि फ़ाइल ओपन करें और फाइल से पूरा क्वेश्चन, इस पर 50 क्वेश्चंस दिया हुआ है फाइल में, पूरे 50 क्वेश्चंस को आप बनाएं, अपनी कॉपी पे बनाएं और बना कर देखें कि कहाँ गलती हो रहा है। फिर हम लाइव आएंगे थोड़ी देर बाद, तो लाइव में भी वो क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं और बाद में Azeem's Classes के ग्रुप पर भी पूछ सकते हैं। आप लोगों को होमवर्क कैसे बनाना है ये ज़रा समझ लीजिए। इसका पूरा होमवर्क बनाएंगे फाइल से, पूरे 50 को साफ-साफ कॉपी में बनाएंगे और उसी का पिक लेकर आप Azeem's Classes के ग्रुप में अपना नाम और अपना रोल नंबर के साथ पोस्ट कर देंगे। वो हम लोग चेक करेंगे और चेक करने के बाद फिर आपको वापस देंगे। तो ये ध्यान रखिएगा, पूरे को बनाना है, पूरे 50 क्वेश्चंस को बनाने के बाद उस पर, अ, फ़ोटो क्लिक करना है और उसके बाद Azeem's Classes के व्हाट्सएप ग्रुप पे उसको सेंड कर देना। ध्यान रखिएगा इन चीज़ों को। दूसरी चीज़, कभी भी बहुत सारे स्टूडेंट्स, अ, जुड़ नहीं पाए हैं, लगता है कि उनका नंबर नहीं लग पाया या उनसे कांटेक्ट नहीं हो पाया, तो आपके नज़र में अगर कोई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो आपके क्लास में पढ़ते थे या पढ़ते हैं तो उनको ज़रूर बता दें कि वीडियो चल रहा है, रोज़ की रोज़ पढ़ाई हो रही है ऑनलाइन थ्रू, इसलिए उस पढ़ाई को बिल्कुल भी ज़ाया ना जाने दें, पढ़ें, लॉकडाउन का कंप्लीट फ़ायदा उठाएं, क्योंकि अभी कुछ नहीं है, अभी कोरोना के सिवा कुछ नहीं है। बनाइए, इस पर बनेगा कि नहीं बनेगा, अभी कोरोना ही कोरोना है। सेंटेंस बनेगा there is nothing but corona, there is nothing but corona, हर जगह कोरोना के सिवा कुछ नहीं, there is nothing but corona everywhere, last में एवरीवेयर भी लगा सकते हैं। इसलिए अपने सेंटेंसेस पर ध्यान दें, इसको बनाएं, फिर जब हम लाइव आएंगे तो उस क्वेश्चंस को आप पूछ सकते हैं या अपने Azeem's Classes के ग्रुप पर भी अपने, अ, लिख कर बनाकर पूरे 50 क्वेश्चन को सेंड कर दीजिए, उसको हम लोग चेक करेंगे। उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। तो ध्यान से पढ़िए और ध्यान से घर में ही रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। इसीलिए मैंने यहाँ पर लिख रखा है कोविड नाइन्टीन don't take it easy, इसको हल्के में मत लीजिएगा, अगर इसको हल्के में लीजिएगा तो बहुत गड़बड़ हो जाएगा। Stay safe and keep studying, safe रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ाई भी करते रहिए, अब पढ़ाई आपकी छूटेगी नहीं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं आपसे, अ, लाइव थोड़ी देर बाद। बाय।